गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारा हीरो फैंग अपनी दोस्त मिनी को बचाकर वापस तो ले आता है, पर वो उसके अंदर से नेगेटिव एनर्जी को पूरी तरह से बाहर नहीं निकाल पाता है, इसलिए वो उस नेगेटिव एनर्जी को उसके अंदर ही सील कर देता है, जिसके बाद फैंग वहाँ अपने दोस्तों को मिस्टर मिंग के पास चलने को कहता है। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में उन सभी लोगों को अपनी गाड़ी की मदद से मिस्टर मिंग के पास जाते हुए देखते हैं, जहाँ पहुँचने के बाद फैंग अपने सभी दोस्तों से कह रहा होता है कि हमें मिस्टर मिंग की मदद लेनी ही पड़ेगी उस नेगेटिव एनर्जी वाली जगह को ढूँढने के लिए, इसलिए हमें उनको अपने साथ चलने को मनाना ही होगा। तभी हम सभी लोग उस जगह पर पहुंचकर अपनी दोस्त मिनी के अंदर से उस नेगेटिव एनर्जी को खत्म कर सकते हैं, जिसके बाद हम इधर देखते हैं कि मिनी अभी तक उसी गाड़ी में बैठकर कुछ सोच रही होती है कि कैसे फैंग ने मेरे अंदर की नेगेटिव एनर्जी को सील कर दिया है। ऊपर से ये लोग बस मेरी जान बचाने के लिए उस जगह पर जा रहे हैं जहाँ के बहुत ज्यादा ही खतरा है। अब यह सब सोचकर मिनी अपने दोस्तों के लिए काफी ज्यादा परेशान हो रही होती है, पर तभी फैंग उससे वहाँ कहता है कि अगर मैं उस दिन तुम्हारे साथ वहाँ गया होता तो मैं तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं होने देता। अब यह सुन मिनी फैंग से कहती है कि ऐसा मत बोलो, इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है। उल्टा जब तुम लोग मुझे ढूंढते ढूंढते मेरे पास आए थे तो लगभग मैंने तुम लोगों को वहाँ मार ही डाला था। अब यह सुनकर मिनी के बाकी दोस्त वहाँ कहते हैं कि मिनी तुम टेंशन मत लो, हम सभी काफी अच्छे दोस्त हैं, इसलिए हम में से कोई भी कभी एक दूसरे को मुसीबत में नहीं छोड़ सकता है। अब यह सुनकर मिनी को वहाँ थोड़ा अच्छा लगता है, जिसके बाद ये लोग यहाँ से मिस्टर मिंग से मिलने के लिए आगे जाने लगते हैं। तभी अब हमें इस जगह के अंदर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ मिस्टर मिंग के कुछ लकड़ियों को खरीदने के लिए काफी सारे लोग आए हुए थे। वहीं इस लकड़ियों को खरीदने के लिए वहाँ एक ज्वेलरी शॉप के ऑनर सूजी भी आई हुई होती है। तभी अब फैंग भी उस जगह पर अपने दोस्तों के साथ पहुँच जाता है और वहाँ यह सब देखकर समझ जाता है कि ये सभी लोग बस यहाँ इन सभी लकड़ियों को खरीदने के लिए आए हैं। जिसके बाद फैंग उन लकड़ियों को देख अपने दोस्तों को बताता है कि ये लकड़ियाँ सच में काफी ज्यादा कीमती हैं। तभी अब हम वहाँ मिस्टर मिंग को देखते हैं, जो वहाँ मिस सूजी से कह रहे होते हैं कि ये लकड़ियाँ जंगल की सबसे कीमती लकड़ियाँ हैं, पर मुझे अपनी पोती के इलाज के लिए इन कीमती लकड़ियों को अभी ही बेचना पड़ रहा है, नहीं तो मैं इन लकड़ियों को कुछ साल और अपने पास रखने के बाद इनकी कीमत दुगुनी हो जाने पर बेचता।
पर तभी वहाँ मिस सूजी का एक पर्सन उन लकड़ियों को चेक कर वहाँ बताता है कि इन लकड़ियों की कंडीशन उतनी ज्यादा अच्छी नहीं है, जिस वजह से इसकी कीमत उतनी ज्यादा नहीं है। पर तभी इधर फैंग वहाँ भीड़ में उन लोगों को वहाँ बात करते हुए सुन लेता है कि मिस्टर मिंग इन लकड़ियों को इसलिए बेचना चाहते हैं क्योंकि एक कार एक्सीडेंट में उसकी पोती के मॉम डैड की जान चली गई थी और उसकी पोती के पैरालिसिस का इलाज कराने के लिए मिस्टर मिंग को अभी काफी सारे पैसों की जरूरत है। तभी इधर मिस सूजी वहाँ मिस्टर मिंग से कहती है कि जैसा कि तुम यहाँ देख सकते हो, मेरे आदमी ने इस लकड़ी को चेक कर बताया कि ये ज्यादा कीमती नहीं है, पर फिर भी मैं इन लकड़ियों को अस्सी हजार डॉलर में खरीदने को तैयार हूँ। अब यह सुनकर मिस्टर मिंग वहाँ कहते हैं कि इस तरह की लकड़ियों को तैयार होने में ना जाने कितने सालों तक का समय लग जाता है, इसलिए मुझे लगता है कि आपके आदमी ने इसे यहाँ ठीक से चेक नहीं किया होगा। अब यह सुनकर मिस सूजी कहती है कि मेरे लिए काम कर रहे मिस्टर जू इन लकड़ियों को चेक करने के मामले में काफी ज्यादा एक्सपर्ट हैं, इसलिए तुम्हें उनकी बातों पर यकीन करना ही चाहिए। पर अब यह सुनकर मिस्टर जू वहाँ कहते हैं कि अगर तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा नहीं है तो तुम अभी इन लकड़ियों को यहाँ काट कर देख सकते हो, और अगर मैं इस बारे में गलत निकला तो फिर तुम इन लकड़ियों की जो भी कीमत मांगोगे मैं वो तुम्हें देने को तैयार हूँ, पर अगर तुम इस बारे में गलत निकले तो तुम्हें हमें इन लकड़ियों को फ्री में ही देना होगा। अब यह सुनकर फैंग वहाँ अचानक से सामने आते हुए कहता है कि मैं इन लकड़ियों को दो लाख डॉलर्स में खरीदना चाहूंगा। अब यह सुनकर मास्टर जू फैंग से कहते हैं, तुम तो अभी बहुत छोटे हो, क्या तुम्हें लकड़ियों का पहचान करना आता भी है? अब यह सुनकर फैंग उन लकड़ियों को अपनी स्पिरिचुअल पावर की मदद से चेक कर रहा होता है। अब यह देख मिस्टर जू वहाँ अपने एक डिसाइपल को फैंग के आगे भेज देते हैं, जो वहाँ फैंग से कहने लगता है कि जब एक बार मेरे मास्टर ने यहाँ कह दिया कि इन लकड़ियों की कीमत उतनी ज्यादा नहीं है तो इसका सीधा सा यही मतलब है कि उन लकड़ियों की कीमत ज्यादा नहीं है। अब यह सुनकर फैंग वहाँ कहता है, इन लकड़ियों की कीमत तो दो लाख डॉलर से कई ज्यादा है। पर तभी अब वहाँ अचानक से मिनी फैंग की तरफ से सामने आते हुए कहती है कि अगर यहाँ पर इन लकड़ियों की कीमत लगाने पर फैंग की बातें गलत होती हैं तो मैं खुद मिस्टर जू को पूरे पाँच लाख डॉलर्स देने को तैयार हूँ, लेकिन अगर फैंग की लगाई हुई एक भी कीमत सही होती है तो क्या मिस्टर जू मुझे इसके बदले पाँच लाख डॉलर्स देने को तैयार हैं? तभी इधर मिस सूजी वहाँ मिनी का इतना कॉन्फिडेंस देखकर इस शर्त के लिए तैयार हो जाती है, जिसके बाद हम वहाँ देखते हैं कि फैंग उन लकड़ियों में से दिख रही सबसे खराब लकड़ी को चुन लेता है, जबकि मास्टर जू उन लकड़ियों में से वहाँ उन लकड़ियों में दिख रही सबसे अच्छी वाली लकड़ी को चुन लेते हैं। अब यह देख मिस सूजी वहाँ फैंग से कहती है कि अब तुम इन लकड़ियों को यहाँ काट डालो ताकि हमें पता चल सके कि दोनों में से कौन सी लकड़ी ज्यादा कीमती है। अब यह सुनकर फैंग वहाँ सबसे पहले मिस्टर जू की लकड़ी को लेकर उसे वहाँ अपनी स्पेशल टेक्निक की मदद से काटना स्टार्ट कर देता है, जहाँ अब उसकी काफी अच्छी तरह से उसे काटने के बाद मिस्टर जू उस लकड़ी को देख कह रहे होते हैं कि इस लकड़ी की कीमत भले ही एक लाख से कई ज्यादा है, पर तुमने तो इस लकड़ी की कीमत दो लाख से भी ज्यादा की कही थी, इसलिए अब तुम इस शर्त को यहाँ हार चुके हो। अब यह सुनकर फैंग वहाँ अपनी चुनी हुई लकड़ी को बस दो टुकड़ों में काट देता है। अब मिस्टर जू उस लकड़ी की क्वालिटी को देख काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और खुद मिस्टर मिंग से कहते हैं कि मैं तो इन लकड़ियों की कीमत पूरे चार लाख डॉलर देने को तैयार हूँ। अब यह सुन मिस सूजी भी मिस्टर मिंग के पास जा उसे वहाँ अपना कार्ड देते हुए कहती है कि मैं इन लकड़ियों को पूरे दस लाख डॉलर्स में खरीद रही हूँ। अब इतना कहते ही वो वहाँ से जाते हुए फैंग को फैंग को अपने ज्वेलरी शॉप पर आने के लिए इनवाइट करती है, जिस पर फैंग कहता है कि हाँ मैं जरूर आऊंगा। तभी अब उन लकड़ियों के बिक जाने के बाद वो सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। पर तभी अब मिस्टर मिंग वहाँ फैंग को इसके लिए थैंक यू कहते हैं और बताते हैं कि और बताते हैं कि अब मैं इन पैसों से अपनी पोती का इलाज करवा सकता हूँ और इन दस लाख में से मैं तुम्हें एक लाख देने को भी तैयार हूँ मेरी मदद करने के लिए। अब यह सुनकर फैंग इसके लिए मना करते हुए उनसे कहता है कि हम बस चाहते हैं कि आप बस हमें उसी नेगेटिव एनर्जी वाली जगह पर लेकर चले, पर मिस्टर मिंग इसके लिए मना कर देती हैं। पर फिर भी वो लोग वहाँ काफी देर तक मिस्टर मिंग को इसके लिए मनाने की कोशिश कर रहे होती हैं, जहाँ अब इतने में ही वहाँ मिस्टर मिंग की पोती आ जाती है जो कि व्हील चेयर पर होती है। अब यह देखकर फैंग वहाँ मिस्टर मिंग से कहता है कि मैं आपकी पोती का इलाज कर सकता हूँ। तभी अब कुछ देर बाद हम फैंग के साथ मिस्टर मिंग की पोती को सही सलामत चलते हुए बाहर आता हुआ देखते हैं। अब यह देखकर मिस्टर मिंग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं और इसके बदले फैंग को उस नेगेटिव एनर्जी वाली जगह पर लेकर जाने को तैयार हो जाते हैं। तभी अब अगले ही दिन मिस्टर मिंग उन सभी को लेकर एक जंगल के रास्ते से होते हुए उस नेगेटिव एनर्जी वाली जगह पर जा रहे होते हैं, पर तभी अचानक से उन सभी के ऊपर एक खतरनाक भालू अटैक कर देता है और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.